हेलो डियर स्टूडेंट, हम ट्रांसलेशन प्रोसेस के बारे में हम पढ़ रहे हैं और ट्रांसलेशन प्रोसेस में हमने इससे पहले इनिशिएशन, आरंभन और दीर्घीकरण जो है उसके बारे में पढ़ा। देन उसके बाद में जो लास्ट स्टेज है वो है termination of polypeptide chains. Termination of polypeptide chains, जब मैसेंजर आरएनए में स्टॉप कोडोन्स आ जाते हैं तब उस पॉलीपेप्टाइड चेन्स का फॉर्मेशन रुक जाता है। तो इनको रिकग्नाइज करते हैं, जो रिकग्नाइज करने वाले वो होते हैं रिलीज फैक्टर वन और टू। तो ये वन टू थ्री होते हैं, जैसे हमने इसमें पढ़े थे यहाँ पे। इससे पहले हमने आ, जो टर्मिनेशन जो फैक्टर है उनको हम रिलीज फैक्टर के नाम से जानते हैं और उसमें प्रोकैरियोट्स में तीन प्रकार के रिलीज फैक्टर पाए जाते हैं, release factor one two three, जबकि यूकैरियोट्स में एक प्रकार का रिलीज फैक्टर पाए जाते हैं। तो टर्मिनेशन में एक्चुअली होता क्या है, जैसे यहाँ पे ये स्टोन कोडोन आता है सबसे पहले, पहला काम है स्टॉप कोडोन्स, जैसे मैसेंजर आरएनए में स्टॉप कोडोन आएगा तो जैसे स्टॉप कोडोन आता है तो इसमें ट्रांसफर आरएनए आकर के नहीं जुड़ता है, इसकी जगह क्या आकर के जुड़ेंगे, रिलीज फैक्टर आकर के इसमें जुड़ते हैं। रिलीज फैक्टर आकर के जुड़ते हैं, उसी के साथ में R release factor one two bind at near A site and R F three and G T bind elsewhere. इसी के साथ में आसपास में जी टी पी भी जुड़ जाते हैं और रिलीज फैक्टर थर्ड भी आकर के जुड़ जाता है। जैसे ये जुड़ते हैं तो इनके बीच में जो आ, जो पॉलीपेप्टाइड चेन्स जो होती है वो रिलीज हो जाती है, उनका हाइड्रोलाइसिस होने से और ट्रांसफर आरएनए भी वहाँ से रिलीज हो जाते हैं। तो कुल मिलाकर के जैसे रिलीज फैक्टर आकर के जुड़ते हैं तो एक तो ट्रांसफर आरएनए रिलीज हो जाता है, इसके अलावा जो पॉलीपेप्टाइड चेन जो उनसे बनी है मैसेंजर आरएनए से वो भी वहाँ से रिलीज हो जाती है। इसके बाद में राइबोसोम्स भी वहाँ से डिसोसिएटेड हो जाते हैं और और ये एक तरह से ट्रांसलेशन प्रोसेस की एंडिंग हो जाती है, टर्मिनेट टर्मिनेशन हो जाता है। जनरली जो स्टॉप कोडोन्स जो होते हैं जो रिकॉग्नाइज करते हैं इसको कि भाई अब पॉलीपेप्टाइड चेन्स का निर्माण होना है नहीं होना है, ये डिपेंड करता है स्टॉप कोडोन्स कहाँ पर हैं। तो तीन तरह के स्टॉप कोडोन्स पाए जाते हैं, U A G amber, U G A ochre और यू ए ओपल, जिसे आपने इसमें कोडोन्स के बारे में पढ़ेंगे तब इनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो ये नॉनसेंस या स्टॉप कोडोन्स के नाम से हम इनको जानते हैं, जहाँ पर आकर के ट्रांसलेशन प्रोसेस रुक जाती है। ये इसलिए भी होता है क्योंकि ट्रांसफ़र एंटीकोडोन का जो ट्रांसफ़र आरएनए इन तीनों जो कोडोन्स है उनके कंपेयर में कोई भी दूसरा एंटीकोडोन्स वाला ट्रांसफ़र आरएनए नहीं होता है। प्रोकैरियोट्स में जो रिलीज़ फैक्टर होते हैं उसमें रिलीज़ फैक्टर वन रिकॉग्नाइज करता है यू ए ए और यू ए जी को, रिलीज़ फैक्टर टू रिकॉग्नाइज करता है यू जी ए और यू ए को, और रिलीज़ फैक्टर जो थर्ड है वो एक्टिवेट करता है रिलीज फैक्टर वन और टू को। तो ये काम होते हैं तीनों के, जबकि यूकैरियोट्स में एक ही रिलीज फैक्टर होता है और वो तीनों प्रकार के स्टोन कोडोन को रिकॉग्नाइज करने में सक्षम होता है। रिलीज फैक्टर प्रोटीन में दो यूनिट्स होती है, एक्टिव फॉर्म में रहती है, और देन उसके बाद में the directionality of polypeptide chains. Polypeptide chains का जो पहला एमिनो एसिड जनरली जो मिथियोनिन होता है, जो कि एमिनो एसिड टर्मिनस पे होता है, जबकि लास्ट जो एमिनो एसिड होता है वो कार्बोक्सिल टर्मिनस पर होता है। इस प्रकार पॉलीपेप्टाइड की जो दिशा है एमिनो एसिड में कार्बोक्सिल टर्मिनल तक होती है, जो कि ट्रांसफ़र आरएनए के कोडिंग कोडोन के ओरिएंटेशन के अनुसार फाइव डेज से थ्री डेज के समान होगी। पोस्ट ट्रांसलेशनल जो प्रोसेस है उसमें एक तो जो स्टार्टिंग कोडोन्स में जो एमिनो एसिड्स जुड़ता है इन फॉर्मिल मेथियोनिन, उसको पॉलीपेप्टाइड चेन से रिलीज किया जाता है with the help of methionase deformylase enzymes की सहायता से, और उससे वो अलग हो जाता है। इसके बाद में राइबोसोम्स जो एडिटिंग है, इसमें राइबोसोम एडिटिंग के द्वारा पॉलीपेप्टाइड चेन्स की जो एररनेस है, एमिनो एसिड्स है, उनको भी हटाया जाता है। तो एक तरह से प्रूफ रीडिंग एक्टिविटीज है। इसके बाद में जो प्रोटीन फोल्डिंग है, ट्रांसलो ट्रांसलेशन के बाद में प्रोटीन अपनी प्रॉपर फोल्डिंग करके जो सेकेंडरी और टर्सरी स्ट्रक्चर बनाते हैं। एक्चुअली इसके लिए कई प्रोटीन की आवश्यकता होती है जिन्हें हम चैपरोन्स के नाम से ही जानते हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं और कई बार क्वेश्चन भी आ जाता है, what do you mean by with chaperones. तो प्रोटीन फोल्डिंग में आ, क्योंकि जो फंक्शनल जो प्रोटीन्स होते हैं उनकी आ, जो स्ट्रक्चर है वो सेकंड स्टेज और सेकेंडरी टर्सरी स्ट्रक्चर के द्वारा ये डिटरमाइन होती है। अल्फा और बीटा जो स्ट्रक्चर है उसके द्वारा बहुत सारी बॉन्डिंग होती है आ, और थ्री डी वो बनती है, फंक्शनल जो कॉन्फ़िगरेशन बनता है उसी के बाद में उसको प्रॉपर फंक्शनिंग प्रोटीन्स के नाम से हम जानते हैं।
Co translation and post translation protein sorting in eukaryotic cells. Compared to prokaryotic uh, eukaryotic cells are compared ये एक नॉर्मल प्रक्रिया है जिसको अगर आप प्रोकैरियोटिक जो कोशिका स्ट्रक्चर आप देखेंगे यूकैरियोटिक कोशिका स्ट्रक्चर देखेंगे, तब हम पाएँगे कि प्रोकैरियोटिक जो जो सेल्स हैं एक्चुअली वो साइटोप्लाज्म में सारी जो एक्टिविटी है even replication transcription translation within the cytoplasm होती है, वहाँ कंपार्टमेंटलाइजेशन नहीं होता है। जबकि जो यूकैरियोट्स है यूकैरियोट्स में डीएनए से डीएनए का मतलब रेप्लिकेशन तो आपके न्यूक्लियस में होता है, इसके अलावा डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन भी न्यूक्लियस में होगा। देन उसके बाद में अगर ट्रांसलेशन की प्रोसेस की बात करें तो ट्रांसलेशन हमारे साइटोप्लाज्म में होता है तो उसको जो मैसेंजर आरएनए बनता है न्यूक्लियस में तो उसको वहाँ से मूव करके साइटोप्लाज्म में आना पड़ेगा। तो ये कंपार्टमेंटलाइजेशन होता है इसमें। तो इसमें कुछ चूँकि जो मैसेंजर आरएनए हैं वो लॉन्ग लिव्ड होता है, उसको ज़्यादा समय की ज़रूरत होती है क्योंकि उसको एक जगह से दूसरी जगह मूव करना होता है, उससे प्रोटीन बनने में समय लगता है। इसलिए मैसेंजर आरएनए में इस तरह के बदलाव किए जाते हैं ताकि वो मैसेंजर आरएनए जो डिफरेंट टाइप के जो एंजाइम्स हैं उनसे डाइजेस्ट नहीं हो, उनसे उनकी जो स्ट्रक्चर है वो डिसरुप्ट नहीं हो। तो इसके लिए जो पोस्ट ट्रांसलेशनल जो उसमें मॉडिफिकेशन होते हैं और उनके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। जैसे इसमें ओके ये ज़्यादा हो जाएगा, इसको हम ज़्यादा डिस्कस बाद में करेंगे कविता में। देन उसके बाद में जो सिग्नल हाइपोथेसिस और प्रोटीन एक्सपोर्ट है, जैसा कि आप सब जानते हैं प्रोटीन जब फॉर्मेशन होता है तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यूकैरियोट्स में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के थ्रू ये प्रोटीन से कोशिका से दूसरी कोशिका में या एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन्स में ये आ, हमें ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं। एक जहाँ से फॉर्मेशन हो रहा है, एक जहाँ पर ये काम में आते हैं। कुछ जीन को इनहिबिटर भी होते हैं जो जीन एक्सप्रेशन को रोकते हैं। तो ये एक्चुअली ज़्यादातर जो काम करते हैं, जो जैसे मान लीजिए कोई अननेसेसरी प्रोटीन्स है जिसको हमें कंट्रोल करना है, तो उसके लिए हम कुछ दवाइयाँ देते हैं। और ये दवाइयाँ क्या है, कुछ ऐसी दवाई होती है जो जीन एक्सप्रेशन पे काम करती है। तो कुछ दवाई क्या करती है कि ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को रोक देती है, मतलब उस जीन से बनने वाले मैसेंजर आरएनए की प्रोसेस को रोक देती है, जैसे रिफाम्पिसिन या स्ट्रेप्टोडाइजीन्स होती है। इसके अलावा कुछ ऐसे इनहिबिटर का रूप में हम उनको उपयोग करते हैं जो ट्रांसलेशन प्रोसेस मतलब मैसेंजर आरएनए तो बन जाता है, लेकिन मैसेंजर आरएनए से प्रोटीन बनने की प्रोसेस को वो रोक देते हैं। तो इसमें बहुत सारे नाम हैं, जैसे इसमें साइक्लोहेक्सामाइड है, टेट्रासाइक्लिन्स हैं, क्लोरमफेनिकॉल्स हैं। तो ये आ, कुछ ड्रग्स हैं और उनके काम करने की साइट्स हैं और उनके आधार पर हम एक पर्टिकुलर प्रकार के प्रोटीन के फॉर्मेशन को रोक सकते हैं, क्योंकि कई बार हार्मफुल प्रोटीन्स बनते हैं या फिर आ, कई बार कुछ ऐसी दवाई होती है जो सिर्फ प्रोकैरियोट्स में काम करती है। तो जैसे यूकैरियोट्स को, जैसे हमें या ह्यूमंस को दी जाती है, तो जो इन्फेक्ट करने वाले जो बैक्टीरिया है उनके ट्रांसलेशन या ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस को रोक देती है, जिससे उस अल्टीमेटली जो जो बैक्टीरिया है प्रोकैरियोटिक सेल से उसको डाई हो जाती है, वो ख़त्म हो जाती है। तो ये अभी यू यू ट्रांसलेशन के बारे में आ, बहुत ब्रीफ में हमने डिस्कस किया और इसमें ये प्रोकैरियोट्स जो इनिशिएशन क्या होता है, इलोंगेशन क्या होता है और टर्मिनेशन कहाँ पर होता है। तो I hope you may understand about the translation process क्या होती है और कहाँ पाई जाती है और क्या क्या इसमें इवेंट्स इन्वॉल्व होती है। Thank you.